नमस्कार दोस्तों, अगर आप फॉरेक्स में ट्रेड करना चाहते हो या फिर अभी ऑलरेडी ट्रेड कर रहे हो तो आज के वीडियो में मैं आपको ऐसी एक स्ट्रैटेजी बताऊंगा जो आपको गोल्ड में आप अगर ट्रेड करते हो तो प्रॉपरली वहाँ पे गाइडेंस प्रोवाइड करवाएगी। इवन आप अगर बिटकॉइन फ्यूचर्स में भी काम करते हो तो ये स्ट्रैटेजी आपको हेल्प करेगी। तो ये स्ट्रैटेजी यहाँ पे आप देख सकते हो, इसका नाम है एफ एक्स इंडिकेटर और ये इंडिकेटर आपको एक्यूरेटली सिग्नल्स प्रोवाइड करवाता है। ये सारे सिग्नल्स ऑटोमेटिकली आपको जनरेट होकर मिलेंगे। जहाँ पे भी आपको सिग्नल्स देखने को मिलेंगे तो वहाँ पे ग्रीन और रेड कलर्स के एरोज आपको जनरेट होंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जब भी बाय कॉल आएगा तो आपको ग्रीन कलर का एरो देखने को मिलेगा और जब भी सेल कॉल का इंडिकेशन आपको मिलेगा तो यहाँ पे आपको रेड कलर का एरो जनरेट होगा। आपको क्या करना है, आपको end of the candle trade करना है। जिस भी कैंडल पे ये कॉल जनरेट होता है वो कैंडल के क्लोजिंग पे आपको काम करना है। अब यहाँ पे आप चेक कर सकते हो जब भी कैंडल क्लोज होती है तब आपको यहाँ पे कुछ कंफर्मेशन देखने, जिस कारण आपको श्योरिटी ऑफ द कॉल पता लगती है कितना वो कॉल कंफर्म है, कितना वो कॉल परफेक्ट है। तो जो भी ट्रेडर्स गोल्ड में ट्रेड अभी फ़िलहाल नहीं करते उनको मैं यहाँ पे कैलकुलेशन बताना चाहूँगा। गोल्ड फ्यूचर्स में आप अगर ट्रेड करते हो और यहाँ पे लॉट साइज़ है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो वन, ये लॉट साइज़ आपको गोल्ड में देखने को मिलेगी जो आप मिनिमम लॉट साइज़ यहाँ पे परचेस कर सकते हो। और ये परचेस करने के लिए आपको एट डॉलर से लेके दस डॉलर का मार्जिन लगता है, ठीक है। मतलब अगर इसको आप कन्वर्ट करें रुपीज़ में तो अराउंड आप चेक कर सकते हो आठ सौ रुपये से लेके हज़ार रुपये तक का आपको इन्वेस्टमेंट लगेगा अगर एक लॉट आप परचेस करते हो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन लॉट। और यहाँ पे हम प्रॉफिट का भी कैलकुलेशन देखते हैं कि कैसा प्रॉफिट आपको देखने को मिलेगा। तो मैंने आपको इन्वेस्टमेंट बता दिया कि एक लॉट के बेस पे आप अगर ट्रेड करते हो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन लॉट में तो आपका इन्वेस्टमेंट हार्डली हज़ार रुपये के आसपास लगता है। और थाउजेंड रुपीज़ के बेस पे आप कितना प्रॉफिट अर्न करते हो ये भी मैं आपको बताऊंगा। तो यहाँ पे सबसे पहले पैरामीटर्स को हम एनालाइज करते हैं कि जो पैरामीटर्स मैं आपको बताने वाला था उसमें सबसे पहला पैरामीटर आप वॉल्यूम चेक करोगे। वॉल्यूम आपको देखना है वहाँ पे ग्रीन होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट पैरामीटर आपका रहेगा कैंडल कलर, ये आपकी ग्रीन होनी चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट थिंग आपको देखना है यहाँ पे बायर्स और सेलर के परसेंटेज आपको नज़र आ रहे हैं। तो कैंडल क्लोजिंग पे यहाँ पे बायर्स के परसेंटेज ज़्यादा होना चाहिए जब आपको बाय कॉल को एनालाइज करना है, ठीक है। जब सेल कॉल रहेगा वहाँ पे सेलर्स के परसेंटेज आप मैच करोगे। और नेक्स्ट फाइनल पैरामीटर आपको देखना है यहाँ पे ट्रेलिंग स्टॉप लॉस लाइन, यहाँ पे आपको स्टॉप लॉस लाइन नज़र आ रही है, इसका आपको ध्यान रखना है ये आपके कैंडल के नीचे होना चाहिए, ठीक है, जैसे कि यहाँ पे मौजूद है। सो ये हमारा फोर्थ पैरामीटर रहेगा जो आपको मैच करना है। अगर ये पैरामीटर्स आपको सिग्नल पे देखने को मिलते हैं तो वो कॉल परफेक्टली आपको टारगेट देगा। एटलीस्ट फर्स्ट टारगेट आप लेके चल सकते हो। मैं आपको फर्स्ट टारगेट के बेस पे यहाँ पे प्रॉफिट का भी कैलकुलेशन बताऊंगा कि कितना प्रॉफिट आपको इंडियन रुपीज़ में मिलता है, ठीक है। तो आप अगर गोल्ड में ट्रेड करना चाहते हो तो आप ये स्ट्रेटेजी फॉलो कर सकते हो। तो आप देख सकते हो यहाँ पे आपको एंट्री मिली थी Two seven zero nine point forty four से, ठीक है। आपने यहाँ पे zero point zero one lot purchase किया और यहाँ पे टारगेट हमारा था twenty seven one one point ninety three, ठीक है। सो आप अगर इनका डिफरेंस कैलकुलेट करें तो ऑलमोस्ट आप देख सकते हो 2.50 डॉलर का हमारा प्रॉफिट हुआ है, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ कि आपने इन्वेस्टमेंट किया आठ डॉलर और दस डॉलर के बीच का जो इन्वेस्टमेंट आपका था सिंगल लॉट के बेस पे, आपने उसमें अर्न किए 2.50 डॉलर। मतलब अगर परसेंटेज में ये काउंट करें तो आपने 25% का रिटर्न यहाँ पे अर्न किया, मात्र हज़ार रुपये आपने लगाया। तो इस तरह से ये कैलकुलेशन वर्क करेगा और ये स्ट्रैटेजी आपको बेस्ट वे में रिजल्ट प्रोवाइड करवाएगी। सिंगल टारगेट आप लेके चल सकते हो, फर्स्ट टारगेट, और आप मिनिमम थाउजेंड रुपीज़ से भी स्टार्ट कर सकते हो। यहाँ पे दो डॉलर का भी प्रॉफिट आप अगर लेते हो तो आपको ट्वेंटी परसेंट का रिटर्न यहाँ पे देखने को मिलता है। तो इस तरह से ये स्ट्रैटेजी वर्क करती है। आप अगर इसके पहले का भी कॉल चेक करें तो ये कॉल था सेल कॉल, ठीक है। तो यहाँ पे भी सेल कॉल के वक्त हमें सेलर का व्यू देखना है। जैसे कि आपको उस समय देखना है कि यहाँ पे जो वॉल्यूम है, ये वॉल्यूम आपको देखना है यहाँ पे रेड होना चाहिए, कैंडल यहाँ पे हमारी रेड होनी चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट थिंग यहाँ पे आपको देखना है अगेन बायर सेलर के परसेंटेज, यहाँ पे सेलर को आपको देखना है, सेलर ज़्यादा होनी चाहिए। और नेक्स्ट थिंग कैंडल क्लोजिंग पे आपको देखनी है कि जो स्टॉप लॉस की लाइन है ये ऊपर है, ठीक है। सो अगर आपको इस तरह के पैरामीटर्स देखने को मिलते हैं कॉल साइड या फिर पुट साइड, मतलब सेल कॉल रहे तो सारे पैरामीटर्स आपके सेलिंग साइड होने चाहिए, और अगर बाय कॉल रहे तो आपको सारे पैरामीटर्स देखने हैं वो बाइंग साइड होनी चाहिए। तो वो कॉल कंफर्म परफेक्ट माना जाता है और फिर आपको वो फर्स्ट टारगेट की श्योरिटी देगा जो कि 90% के ऑलमोस्ट आपको देखने को मिलेगी। तो यहाँ पे भी आप सेल कॉल चेक कर सकते हो। सेल का इंडिकेशन आपको जनरेट हुआ था अराउंड 2708.30 का, और यहाँ पे आप अगर फर्स्ट टारगेट देखें तो ऑलमोस्ट आपको 2.5 डॉलर का प्रॉफिट होता है। सो यहाँ पे अगर 2.5 डॉलर आप अगर माइनस करें तो टारगेट आपका ऑलमोस्ट होना चाहिए था 2705.5 के आसपास, ठीक है। तो यहाँ पे आप अगर ये कैंडल का लो चेक करें तो आप यहाँ पे ये कैंडल का लो चेक कर सकते हो। यहाँ पे ऊपर आपको लो देखने को मिलेगा जो कि है 2704.95, मतलब ऑलमोस्ट जो फर्स्ट टारगेट था आपका यहाँ पे भी हिट हुआ है। तो आप देख सकते हो ऑलमोस्ट आप 20% का रिटर्न निकाल सकते हो अगर आप इस तरह के ट्रेड्स लेते हो। तो गोल्ड का ये पूरा डिटेल मैंने आपको बताया, और ये स्ट्रैटेजी गोल्ड या फिर बिटकॉइन दोनों में अच्छे से काम करती है। मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बिटकॉइन फ्यूचर्स में ट्रेड कैसे होता है, कितना कैपिटल आपको लगता है और कितना प्रॉफिट आपको मिलता है, इसका भी पूरा कैलकुलेशन आपको बताऊंगा।
सो, मैं आपको रिक्वेस्ट ये करूँगा कि हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब करके रखें ताकि इसी तरह के वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको तुरंत पहुँचे, ठीक है। और इस स्ट्रैटेजी का आप अगर लाइव डेमो लेना चाहते हो या फिर ये स्ट्रैटेजी के बारे में, फॉरेक्स के बारे में और डिटेल जानकारी लेना चाहते हो तो आप स्क्रीन पे दिए नंबर पे मुझे कांटेक्ट कर सकते हो, व्हाट्सएप कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में आपको वेबसाइट के लिंक भी मिल जाएंगी, वहाँ जाके भी आप रजिस्टर करें ताकि हमारा एग्जीक्यूटिव आपको कॉल करके स्ट्रैटेजी का पूरा लाइव डेमोन्स्ट्रेशन प्रोवाइड करवा देगा। मैं उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई। प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें और इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियोस आगे भी देखने के लिए हमारे चैनल को फॉलो ज़रूर करें। Thank you for watching, bye.